कोरोना वायरस के चलते जहां प्रवासी मजदूर अपने घर लौटने को मजबूर हैं, ऐसे में कई मकान मालिकों ने और दुकान मालिकों ने अपने यहां पर काम कर रहे मजदूरों को संकट की घड़ी में भगवान के भरोसे छोड़ दिया है। उन्होंने अपने यहां पर रह रहे और अपने यहां पर काम कर रहे मजदूरों की मदद तो छोड़िए, उन्हें सड़कों पर मरने के लिए छोड़ दिया है, जिससे परेशान मजदूर खुद ही अपने घर तक का सफर तय कर रहे हैं। इसके लिए चाहे फिर उन्हें पैदल ही क्यों ना जाना पड़े। लेकिन ऐसे में दिल्ली के एक किसान पप्पन गहलोत ने नई मिसाल कायम की है। उन्होंने अपने यहां पर काम कर रहे 10 बिहार के मजदूरों को फ्लाइट के जरिए उनके घर भेजा है। इतना ही नहीं, पप्पन ने अपने मजदूरों से कोई किराया तक नहीं लिया। इसके साथ ही पप्पन ने मजदूरों को खाने का पूरा सामान देकर और 3000 रुपए नकद देकर विदा किया, जिससे इन्हें इनके घर तक पहुंचने में किसी भी तरह की कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। दिल्ली में मशरूम की खेती करने वाले एक किसान पप्पन गहलोत ने अपने 10 प्रवासी मजदूरों को फ्लाइट की टिकट बुक करके उनके घर Bihar भेजा। ये सभी मजदूर लॉकडाउन की वजह से दिल्ली में ही फंसे हुए थे। पप्पन गहलोत के भाई निरंजन सिंह ने कहा कि हम देखते थे कि पैदल जाने वाले लोगों के साथ हादसे हो रहे हैं, जिसके बाद हमने इन्हें समझाया और इनके खाने पीने का इंतजाम दिल्ली में ही किया। ये सभी मजदूर समस्तीपुर के रहने वाले हैं और ये अपने मालिक की इस दरियादिली से काफी खुश हैं। इन मजदूरों ने अप्रैल में ही घर जाने की योजना बनाई थी, लेकिन अब तक सफलता नहीं मिल पाई थी। उन्हें ये भरोसा नहीं हो पा रहा है कि वो अपने घर पैदल चलकर नहीं बल्कि प्लेन से जा रहे हैं। News desk.